एक तरफ बुलडोजर ने उत्तर प्रदेश में सरगर्मियां बढ़ाई हुई है, वहीं madhya pradesh में भी कम बवाल नहीं है। madhya pradesh में एक बार फिर एक बुलडोजर चला और इस बुलडोजर ने एक गरीब का घर तोड़ दिया। इस घर को तोड़ने की वजह क्या थी वो भी आपको बताएंगे, लेकिन इस बुलडोजर ने परिवार को बारिश के दिनों में सड़क पर भटकने को मजबूर जरूर कर दिया। पन्ना जिले में एक लाख रुपए की रिश्वत की डिमांड पूरी नहीं करने पर तहसीलदार के कोप भाजन का शिकार हुआ एक व्यक्ति, जहां आरोप यह है कि महिला हितग्राही सुनीता गुप्ता का नया बना मकान जो कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत बनाया गया था, उसे गिरा दिया गया। बता दें, आरोप है कि पन्ना पटवारी ने रिश्वत मांगी थी, राशि को फोन पे के माध्यम से हितग्राही को वापस दे दी गई। बताया गया कि हितग्राही ने पहली किश्त में रिश्वत के दस हजार रुपए नगद दिए, बाकी शेष नब्बे हजार की रकम बाद में देने का आश्वासन दिया, किंतु दो महीने बीत गए, शेष नब्बे हजार की रकम नहीं दी गई। इस पर तहसीलदार पन्ना ने दो नोटिस जारी किए, पेशी पर तलब किया और अब मकान पर बुलडोजर चलाकर उसे जमींदोज कर दिया गया। बता दें कि जियो टैग होने के बावजूद भवन निर्माण की स्वीकृति, नल कनेक्शन की स्वीकृति, लाइट की स्वीकृति, भवन प्रमाण पत्र, नगर पालिका की टैक्स रसीद, मकान की फोटो सहित सारे दस्तावेज हितग्राही के पास मौजूद थे। बावजूद इसके हितग्राही के ताला लगे पीएम आवास मकान को बुलडोजर चलाकर निस्तो नाबूद कर दिया गया। पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान की लाडली बहना योजना के अंतर्गत हितग्राही सुनीता गुप्ता का पीएम आवास स्वीकृत हुआ था। अब इस कार्रवाई से स्थानीय और जिम्मेदार सहित जिला प्रशासन शंका और सवालों के घेरे में है।
आपने ज्ञापन दिया है।
आज हम कलेक्ट्रेट परिसर में आए हुए हैं। हमारा मकान जो पुराने पन्ना वार्ड क्रमांक छब्बीस में बना हुआ था, जिस दिन हम परिवार सहित बाहर गए हुए थे उस दिन तहसीलदार के द्वारा और नगर पालिका की टीम के द्वारा मोहल्ले वालों ने हमें ये सूचित किया कि आपका मकान शाम को पाँच छः बजे के बीच में गिरा दिया गया है पूरा। और जब हम लोग सात बजे करीब वहाँ पहुँचे, अब बाहर से आए हम लोग, तो हम लोगों ने देखा वहाँ पे कि हमारा मकान ही गायब हो चुका है वहाँ पे। तो हम लोगों के होश उड़ गए उस समय। तो मोहल्ले वालों से हम लोगों ने पूछा तो उनने पूरी जानकारी दी हमको। तो उसके बाद अभी दो दिन से हम लोग बिल्कुल सदमे में थे। आज हमने कलेक्टर साहब को आवेदन देने के लिए और न्याय संगत कार्रवाई करने के लिए और ऐसी विक्षिप्त मानसिकता वाले अधिकारी जो शहर में घूम रहे हैं बुलडोजर लेके, जो किसी का भी घर ताला लगे हुए में भी गिरा सकते हैं, तो इससे सतर्क रहने की बहुत ज़रूरत है ऐसे अधिकारियों से। तो इसकी जानकारी देने हम कलेक्टर साहब को आए हुए थे और इसकी जानकारी अभी हम अपने माननीय सांसद जी को भी देंगे, अभी विधायक जी को भी देंगे कि इस तरीके से आवास योजना का बना हुआ मकान ताला लगा हुआ गिरा सकते हैं जब ये लोग, तो ये तो किसी गरीब का फिर रहना जीना मुश्किल कर देंगे।
लोग वैसे वैसे ही अपनी बेरोजगारी से परेशान हुए हैं और महंगाई के दौर से जूझ रहे हैं, उसके बाद किसी का आशियाना गिरा देना, ये मुझे लगता है बहुत बड़ी एक दुखद घटना है।
कुछ पैसे की लेन देन वाली बात भी सामने आई थी,
हाँ, सात आठ महीने पहले से तहसीलदार साहब हमसे एक लाख रुपए की मांग कर रहे थे, तो जिसके एवज में हमने पटवारी जी, उनने बोला था कि हमसे पटवारी जी से मिल लो। हमने उनसे निवेदन किया था कि हम गरीब आदमी हैं सर, वो आवास योजना का बना रहे हैं तहसीलदार साहब से। बोले नहीं सेठ जी, हमें पता है आप कितने गरीब हो और एक लाख रुपए तो लगेंगे, नहीं तो आपका मकान फिर हम बनने नहीं देंगे। तो हम डर गए फिर उस समय तहसीलदार साहब के द्वारा प्लाट पर आके ही, जब हमारी पहली किस्त आई थी तो हमने काम लगाया हुआ था, तो तहसीलदार साहब आ गए थे।
किसके द्वारा कहा गया? हम्म कौन तहसीलदार थे?
तो ये अपने प्रजापति जी थे जो अभी पन्ना तहसीलदार साहब हैं, वही थे।
हम्म हम्म
तो इनके द्वारा बताया गया कि आप इतने एक लाख रुपए के दे दो तो हम देख लेंगे और पटवारी जी से मिल लो शाम को जाके।
हम्म
तो हम दो तीन दिन तो हम लोग शौक तो थे कि हमारा वैसे ही इतने बनाने में पैसा लगता है सब, एक लाख रुपए आया है हमारा, एक लाख रुपए की ये डिमांड कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो तीन चार दिन बाद हमारी माता जी बोली कि थोड़ा मिलाओ, ऐसा नहीं कि गिराए रहा दें, अपना फालतू का नुकसान कर देंगे, अपन को तो रहना यहीं समाज में है और वो लोग अधिकारी हैं।
हम्म
तो अपन जाके मिले पटवारी जी से, तो पटवारी जी बोले कि एक लाख रुपए तो देखो यार देना पड़ेगा तुमको, नहीं तो साहब बहुत कड़क स्वभाव के हैं और वो गिरा देंगे तुम्हारा मकान सरकारी बोल के।
हम्म
और फिर वो उनके पास तो देखो दुनिया के साधन है, वो गिरा सकते हैं आपका किसी प्रकार से।
फिर कि, कितना पैसा दिया गया आपके द्वारा,
तो हमने दस हज़ार रुपये दे दिए। हमने उनसे बोला सर हम और आगे आपको दे देंगे, अभी आप हमारा गिराना नहीं है, कुछ ऐसी कार्रवाई मत करना।
किस माध्यम से दिए?
ये मैं नगद दे आया था उनको।
हम्म
और इनके नगद देने के बाद जब हमने एक दो महीने हम इनसे मतलब दे नहीं पाए, सक्षम नहीं हुए फिर देने में हम पैसे आगे इनको, तो इनने हम तो टकराने दिए हमको एक जगह, तो बोले कि क्या हुआ तुम्हारा अभी तक पैसा नहीं आया, साहब गुस्से में है, और हम हमें भी बहुत गुस्सा आ रही है, ऐसा थोड़ी करना चाहिए, तुम बोल गए थे दोगे। तो हमने कहा चलिए ठीक है हम आते हैं। तो हम इनके पास गए तो हमारे पास पैसे नहीं थे, तो हम इनसे मना कराए सर हमारे पास पैसे नहीं है, अब आप अब इतना ही में जितने हमने दे दिया आप इतने ही में अब जैसा भी आपको उचित लगे तो करो। तो जी बोले नहीं नहीं हम तुम्हारा पैसा वापस कर देंगे। तो हमने हाथ जोड़े और निकाल आए अपना, हमने कुछ नहीं बोला कि हमें आप दो वापस या कुछ भी करो। तो इनने फ़ोन पे के माध्यम से मई महीने में हमें दस हज़ार रुपये वापस कर दिए थे। तो अपन ने कुछ नहीं बोला, हमने कहा चलो अब देखेंगे भाई कुछ, अपन तो इनने कोई कार्रवाई भी नहीं की मई महीने से, अपन शांत हो गए।
फोन
तो इनने सडनली अभी कारण बताओ नोटिस दिया और सीधे बस दो पेशी हुई, इक्कीस तारीख को, बाईस तारीख को, तेईस तारीख को, बस सीधे जाके पता ही नहीं चला कब मकान शाम को।
कहीं ना कहीं एक लाख रुपए आप दे देते तो आपका मकान सुरक्षित रहता।
अब वही मकान बेचना ही पड़ता तब ही दे पाते हम।
हम्म
अब वो पूरा धराशायी कर दिया उनने।
किसके नाम से मकान है?
माता जी के नाम से है, सुनीता गुप्ता।
क्या नाम है माता जी?
किस जगह पे है?
लाडली बहना के उससे उनको निकला था, वो लाडली बहना के मकान के रूप में उनको निकाला गया था और पूरा ढा दिया गया।
हम्म। आपको बिना नोटिस दिए।
बिना हमें कोई जानकारी नहीं है। जानकारी होती तो हम अपना सामान वामान सब निकालते, ताला थोड़ी लगे रहने देते। जब वो बता देते कि भाई इतने तारीख को गिर जाएगा आपका, तो अपन उस हिसाब से रहते। कोई जानकारी नहीं है, आए बस गिरा के ताला बंद में गिरा दिया इनने पूरा। अब अपन अब अब हम न्याय चाहते हैं कि हमारा जो मकान गिरा दिया है उसका हमें उचित जो भी शासन की तरफ से वो मिले मुआवजा वगैरह, और हमारे यथावत फिर से हमें बनाने की अनुमति दी जाए वहाँ पर।
क्या चाहते हैं आप?
सभी नगरवासियों से ये अपील रहेगी हमारी सभी जगह की कि कृपया शासकीय ज़मीनों पर अतिक्रमण ना करें, अपनी निजी ज़मीन पर ही अपने आवास, व्यावसायिक या जो भी भवन है उनका निर्माण करें, ताकि आने वाले समय में सारी शासकीय ज़मीनों की किसी न किसी प्रयोजन के लिए ज़रूरत पड़ती रहती है और वो केवल जनता के हित के लिए ही होती है। इसलिए उनको जब हटाया जाता है तो कोई विरोध का या किसी विषम परिस्थिति का सामना ना करना पड़े। तो हमारा निवेदन है कि शासकीय भूमियों से अतिक्रमण ना किया जाए।
सर, जो स्कूलों के आसपास लोगों ने मकान बना लिए हैं और ये आपके कॉलेजों के आसपास डिब्बा में, इनके लिए क्या करेंगे आप?
पिछले लगभग पंद्रह दिन से तहसीलदार पन्ना, सी एम ओ पन्ना, मैं स्वयं भी द्वारा मुहिम चलाई जाकर धीरे धीरे करके, एक साथ तो सब संभव नहीं है, लेकिन कॉलेज के पास से, डायमंड चौराहे से, स्कूलों के पास से जो आवश्यक हैं उनके अतिक्रमण हटाने की कार्यवाही की जा रही है और ये सुनिश्चित किया जाएगा कि लगभग सारे अतिक्रमण हटाए जाएं समय देकर, ताकि शहर को स्वच्छ और व्यवस्थित किया जा सके।
सर, आवेदन भी।